Daily current news में अभी की खबर है, खबरों में kashi tamil sangamam. हाल ही में केंद्र सरकार ने kashi tamil sangamam के दूसरे चरण के कार्यक्रम की घोषणा की है। आईआईटी मद्रास ने कार्यक्रम के लिए पंजीकरण पोर्टल लॉन्च किया है। इस कार्यक्रम में तमिलनाडु और पुदुचेरी से लगभग 1400 लोग 8 दिवसीय दौरे के लिए वाराणसी, प्रयागराज और अयोध्या की यात्रा करेंगे। चले जानते हैं kashi tamil sangamam के बारे में। kashi tamil sangamam भारत के उत्तर और दक्षिण क्षेत्रों के बीच सांस्कृतिक और ऐतिहासिक संबंधों को मजबूत करने के लिए एक मंच प्रदान करता है। इसका प्रमुख उद्देश्य उत्तर एवं दक्षिण की ज्ञान और सांस्कृतिक परंपराओं को साझा करना है, साथ ही दोनों क्षेत्रों के लोगों के बीच संबंधों को और मजबूत करना है। इसे शिक्षा मंत्रालय के साथ अन्य मंत्रालय जैसे सूचना और प्रसारण, खाद्य प्रसंस्करण, संस्कृति, कपड़ा, रेलवे, पर्यटन आदि के सहयोग से आयोजित किया जाता है। इस कार्यक्रम को राष्ट्रीय शिक्षा नीति NEP 2020 के अनुसार तैयार किया गया है। आईआईटी मद्रास और बनारस हिंदू विश्वविद्यालय इस कार्यक्रम के लिए कार्यान्वयन एजेंसियां हैं। चले जानते हैं तमिलनाडु और काशी के बीच अंतः संबंध। भारत की प्राचीन और पारंपरिक ज्ञान प्रणालियां सभी क्षेत्रों में, सभी युगों में और कई भाषाओं में मौजूद हैं। तमिलनाडु, काशी और इसके आसपास का क्षेत्र ऐसे केंद्रों में से दो सबसे पुराने और सबसे महत्वपूर्ण हैं। ये दोनों केंद्र बौद्धिक, सांस्कृतिक, आध्यात्मिक और कारीगर क्षेत्रों में ज्ञान के स्रोत रहे हैं। वाराणसी, जिसे तमिलनाडु में काशी के नाम से जाना जाता है, दुनिया के सबसे पुराने जीवित शहरों में से एक है, जिसकी अपनी अद्वितीय सभ्यता और सांस्कृतिक विरासत है। वहीं तमिलनाडु संस्कृति, कला, शिल्प, साहित्य का एक और महत्वपूर्ण केंद्र है, जहां तमिल भाषा में प्रचुर मात्रा में ज्ञान उपलब्ध है, जो दुनिया की सबसे प्राचीन भाषा है।